और अब महज पैंसठ मिनट बचे हुए हैं जब chandrayaan 3 की लैंडिंग होगी। chandrayaan 3 की लैंडिंग प्रक्रिया शुरू, इसरो कमांड सेंटर में पूरी तैयारी हो चुकी है। छह बजकर चार मिनट पर चांद पर लैंडिंग तय मानी जा रही है। vikram lander में कमांड लॉक कर दिया गया है, चांद की ओर बढ़ रहा है vikram lander. पांच बजकर चवालीस मिनट पर लैंडिंग पॉइंट पर पहुंच जाएगा लैंडर। तो इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि महज एक घंटा बाकी है chandrayaan 3 की लैंडिंग में और जो प्रक्रिया है वो शुरू होने में कुछ ही मिनट्स बाकी हैं। इसरो कमांड सेंटर में पूरी तैयारी हो चुकी है। छह बजकर चार मिनट वो वक्त होगा जब भारत इतिहास लिखने जा रहा है। महज एक घंटे का वक्त हम कह सकते हैं कि बचा हुआ है जब chandrayaan 3 की लैंडिंग होगी, यानी बस कुछ ही देर का इंतजार और और उसके बाद जो देशवासियों को जिस पल का इंतजार है वो सभी के सामने होगा। हर तरफ प्रार्थनाएं, और आप देख भी रहे हैं कि चाहे वो उत्तर प्रदेश की बात हो, मध्य प्रदेश की बात हो, देश के अलग अलग हिस्सों में प्रार्थनाओं का दौर चल रहा है। ये अभी देखिए लाइव तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। हर तरफ हर कोई यही दुआ कर रहा है और यही प्रार्थना कर रहा है कि ये मिशन कामयाब हो जाए। चंद्रयान टू के बाद अब chandrayaan 3, महज एक घंटे का वक्त हम ये कह सकते हैं कि एक घंटे के बाद छह बजकर चार मिनट पर ठीक लैंडिंग होगी। और देखिए जो खास मेहमान हमारे साथ लगातार जुड़ रहे हैं वो भी आप तक ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो सरफेस है जहां पर लैंडिंग होने वाली है वो आ, अगर देखा जाए chandrayaan 3 से तो किस तरह से उस सरफेस को वो ये भापेगा कि ये उसके लिए ठीक है लैंडिंग के लिए या फिर नहीं है, या फिर जो एक दिन का ये मिशन है चांद पर ये एक दिन पृथ्वी पर चौदह दिनों के बराबर है। इस एक दिन में क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ पूरा प्रोसेस रहने वाला है आखिरी बीस मिनट में, चूंकि फोर फेजेस हैं, फोर फेजेस जो बहुत महत्वपूर्ण आखिरी बीस मिनट के रहने वाले हैं और ये फोर फेजेस ही ये तय करेंगे कि लैंडिंग किस तरह से यहां पर होनी है। और अब चूंकि आप तस्वीरें भी लगातार हम आपको ये देखिए एनिमेशन के जरिए हम आपको बताने की भी कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार ये पूरा का पूरा जो यहाँ प्रोसेस रहने वाला है आखिरी फोर फेजेस का, वो कितना महत्वपूर्ण रहने वाला है। और।